तो देखिए, हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी के बाद झारखंड में जो विवाद था, जो सियासी संकट था, फिलहाल वो सुलझा हुआ नजर आ रहा है। और झारखंड के राज्यपाल ने विधायक दल के नेता चुने गए चंपई सोरेन को सरकार बनाने का न्यौता दिया है। दूसरी तरफ अगर गुरुवार की बात की जाए तो गुरुवार को झारखंड का जो सियासी तापमान था वो काफी तेज रहा। जो कांग्रेस और जे एम एम के विधायक थे उन्हें हैदराबाद भेजने की तैयारी थी, लेकिन खराब मौसम के चलते वो हैदराबाद नहीं जा पाए। इस बीच जानकारी ये भी मिल रही है कि आज दोपहर बारह बजे चंपई सोरेन झारखंड के सीएम पद की शपथ ले सकते हैं।
hemant soren के इस्तीफे के चौबीस घंटे के बाद झारखंड की सियासी तस्वीर अब साफ हो गई है। ये साफ हो गया है कि झारखंड में अगली सरकार कैसी होगी। राज्यपाल सी पी राधाकृष्णन ने नए सीएम के तौर पर चंपई सोरेन को ग्रीन सिग्नल दे दिया है। राजभवन की ओर से चंपई सोरेन को नया मुख्यमंत्री मनोनीत किया गया है। आज चंपई सोरेन का शपथ ग्रहण समारोह होगा। अगले दस दिन में चंपई सोरेन सरकार को बहुमत साबित करना होगा। चंपई सोरेन के साथ कांग्रेस के आलमगीर आलम और आर जे डी के सत्यानंद भोक्ता भी शपथ लेंगे। आज दोपहर बारह बजे झारखंड में नई सरकार के शपथ ग्रहण की उम्मीद है। राज्यपाल के ग्रीन सिग्नल के साथ ही यह साफ हो गया है कि पहली बार जे एम एम की तरफ से शिबू सोरेन परिवार से बाहर का कोई शख्स झारखंड का मुख्यमंत्री बनेगा।
हमारा आदर्श है गुरुजी, और उसी आदर्श को मान के हम झारखंड में हम संघर्ष और यहाँ का अस्मिता का बना बचाने के लिए हम संघर्ष करते हैं। ये सारा चीज आप लोग देख लिया है। यहाँ का आदिवासी का आवाज को कैसे दबाया जाता है, ये बरसों से है, आज से नहीं है।
शपथ ग्रहण की तस्वीर साफ होने से पहले झारखंड में हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी के बाद से चौबीस घंटे जमकर सियासी ड्रामा हुआ। बुधवार देर रात जे एम एम कांग्रेस के नेता राज्यपाल से मिले थे। गुरुवार दोपहर तक जब राज्यपाल की तरफ से कोई संदेश नहीं आया तो फिर जे एम एम के चंपई सोरेन, कांग्रेस के आलमगीर आलम, आर जे डी के सत्यानंद भोक्ता, सी पी I am L के विनोद सिंह और झारखंड विकास मोर्चा के प्रदीप यादव का पांच सदस्यों का प्रतिनिधिमंडल गुरुवार को फिर राज्यपाल से मुलाकात करने पहुंचा। इस बार फिर राज्यपाल को बहुमत का आंकड़ा पेश किया गया। चंपई सोरेन के नेतृत्व में महागठबंधन ने दावा किया कि गठबंधन को सैंतालीस विधायकों का समर्थन हासिल है। तैंतालीस विधायकों का समर्थन पत्र राज्यपाल को सौंपा जा चुका है। अपनी बात को सही साबित करने के लिए जे एम एम नेताओं ने बाकायदा मीडिया के सामने विधायकों की परेड और गिनती भी कराई।
पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस,
चालीस, इकतालीस, इकतालीस।
बयालीस,
राज्यपाल महोदय से कहा कि हम भी इस विषय पर क्लियर है। हम लोग आठ साढ़े आठ बजे हम लोग दिया है, नया सरकार गठन करने के लिए दावा पेश किया है, जल्दी करने के लिए हम लोग अनुरोध किया है। राज्यपाल महोदय के तरफ से भी आया कि हम जल्दी करेंगे।
जे एम एम कांग्रेस के नेता एक तरफ राज्यपाल से सरकार बनाने के न्योते का इंतजार कर रहे थे, तो दूसरी तरफ गठबंधन के विधायकों को एकजुट रखने की चुनौती भी थी। खरीद फरोख्त रोकने के लिए गुरुवार को आनन फानन में चालीस विधायकों को हैदराबाद भेजने की तैयारी की गई। दो चार्टर प्लेन का इंतजाम किया गया। सभी विधायकों को बस से एयरपोर्ट लाया गया। विधायक प्लेन में सवार भी हुए। हैदराबाद एयरपोर्ट के बाहर विधायकों को रिसीव करने के लिए बस भी पहुंच गई, लेकिन ranchi से प्लेन उड़े ही नहीं। खराब मौसम के कारण विजिबिलिटी बेहद कम हो गई। इसी वजह से ranchi एयरपोर्ट से फ्लाइट्स को कैंसिल किया जा रहा था। इंतजार के बाद भी जब मौसम ठीक नहीं हुआ तो तय किया गया कि विधायक ranchi में ही सर्किट हाउस में रुकेंगे।
जब संख्या बल है, इकतालीस विधायकों की जरूरत है, हमारे पास ऑलरेडी अभी चौवालीस हैं जो साथ में हैं, सब लोग एकजुट हैं, सब लोग भरोसा दे रहे हैं कि हम सब एक साथ हैं, तो आखिर किस बात की देरी देरी क्यों हो रही है? ऐसा झारखंड में नहीं होना चाहिए, नहीं तो लोकतंत्र से लोगों का विश्वास उठ जाएगा।
सभी लोग जो तैंतालीस लोग हैं वो सब लोग साथ हैं, कहीं कोई दिक्कत की बात नहीं है। नहीं, भरोसा पूरा है। भरोसा भारतीय जनता पार्टी और केंद्र सरकार और उसकी गुलाम एजेंसियों पर नहीं है। कब क्या करेगी किसी को पता नहीं होता।
हमारे विधायक एक साथ है, हमारे विधायक कोई खरीदे नहीं जा सकते, मैं गारंटी दे सकता हूं।
दरअसल कल्पना सोरेन के नाम को लेकर शिबू सोरेन के परिवार में जैसा विरोध हुआ, उसे लेकर जे एम एम नेताओं के कान खड़े हो गए। झारखंड में बहुमत का आंकड़ा इकतालीस का है और चंपई सोरेन तैंतालीस विधायकों के समर्थन पत्र का दावा कर रहे हैं। ऐसे में गठबंधन के नेता कोई रिस्क लेना नहीं चाहते थे। विधायकों के असंतोष की खबरों के बीच अट्ठारह विधायकों की बगावत की खबर भी आती रही। इन खबरों के बीच गठबंधन के नेता बी जे पी पर तोड़फोड़ का आरोप लगाते रहे।
अभी कुछ मीडिया में चला रहा है जो अठारह विधायक इनके पास है, तो हमने तैंतालीस विधायक गिनवाए और चार का समर्थन लेटर। हर पार्टी का वैकल्पिक व्यवस्था करना पड़ता है। जिस तरह भारतीय जनता पार्टी हॉर्स ट्रेडिंग में ज्यादा मशगूल रहते हैं, एक नहीं कई सरकार की चुनी हुई सरकार को गिराने की काम किया।
खेला हो गया,
हो गया। ये लोग कर रहे हैं क्या खेला?
कौन?
भारतीय जनता आपका आरोप है?
ढाई साल से कर रहे थे। आरोप नहीं, सीधा उनके लिए चेतावनी है।
हाँ। हाँ।
कोई भी राजनीतिक साजिश हमारे साथ ना करे।
हाँ। भाजपा तोड़ लेगी आप लोगों को?
कभी नहीं तोड़ पाएगी।
हाँ?
कभी नहीं तोड़ पाएगी।
सरकार किसकी बनेगी?
चंपई सोरेन जी। आप आइएगा विधानसभा में, हमसे बात कीजिएगा।
बहुमत साबित हो जाएगा?
सैतालीस से ज्यादा होगा।
जहां तक इस प्रकरण पर आप पूछना चाहेंगे तो जैसी करनी वैसी भरनी। करनी जो उसने की है वो जग जाहिर है, ईडी बताएगी, ईडी कोर्ट में भी बताएगी और सार्वजनिक भी होगी। आज तक ईडी ने भी जितने मुकदमे कोर्ट में दाखिल की चार्जशीट, किसी कोर्ट ने चार्जशीट को मना किया क्या? तो फिर ईडी सही या इनका झूठा बयान सही?
बुधवार रात नौ बजकर तैंतीस मिनट पर ईडी ने हेमंत सोरेन को गिरफ्तार किया। उसके बाद झारखंड में सियासी सरगर्मी छाई रही। अब आज एक तरफ चंपई सोरेन सरकार की शपथ होगी, वहीं दूसरी तरफ ranchi में हेमंत सोरेन की रिमांड को लेकर आज स्पेशल पीएमएलए कोर्ट में सुनवाई होगी। सुबह साढ़े दस बजे ईडी के खिलाफ दायर हेमंत सोरेन की याचिका पर सुनवाई होगी। आज ranchi में बीजेपी विधायक दल की बैठक दोपहर एक बजे होगी। यानी झारखंड की सियासत में आज जहां एक तरफ चंपई सोरेन की ताजपोशी होगी, वहीं कोर्ट में हेमंत सोरेन की रिमांड पर फैसला होगा।
ABP news आपको रखे आगे।